Hello friends, welcome back to my channel. तो आज हम बनाने वाले हैं samosa, वो भी बिना मैदे का, जो कि बनने वाला है काफ़ी खस्ता और हेल्दी। samosa को हम दो तरीके से बनाएंगे, डीप फ्राई भी बनाएंगे और विदाउट ओवन आप कैसे बेक कर सकते हैं वो भी मैं आपको दिखाऊंगी। दोनों तरीके से बनाए हुए samosa काफ़ी खस्ता और काफ़ी टेस्टी बनते हैं। तो बिना देरी के चलो हेल्दी samosa बनाते हैं। तो samosa बनाने के लिए मैंने लिया है सूजी, एक कटोरी यहाँ पे मैंने सूजी ली हुई है। ये जो सूजी है ये थोड़ी मोटी है, बट आपको मैं यही बोलूँगी कि आप बारीक सूजी का यूज़ करें। सूजी मोटी होने की वजह से मैंने इसे पीस लिया मिक्सी में, तो एकदम मैंने बारीक पीस लिया है आटे जैसे। अब इसे मैं एक पतीले में निकाल लूँगी। बारीक सूजी अगर रहेगी तो आपको ज़्यादा पीसने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अब पीसी हुई सूजी में मैंने स्वादानुसार नमक डाल दिया है और आधा चम्मच अजवाइन ली है। अजवाइन से समोसे की जो ऊपर की लेयर होती है वो काफ़ी अच्छी लगती है खाते टाइम। समोसे को खस्ता बनाने के लिए मैं इसमें डाल रही हूँ एक चम्मच घी। आप इसमें गरम ऑयल या गरम घी भी डाल सकते हैं, इससे भी samosa काफ़ी खस्ता बनता है। तो इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेना है। जो घी है वो आटे में अच्छे से लगना चाहिए, तो इसलिए पहले मैं अच्छे से मिक्स कर लूँगी। अगर आप चाहे तो इसमें आप थोड़ा सा सोडा भी, खाने का जो सोडा होता है वो भी ऐड कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे ऐड नहीं किया था, बट अगर आपको करना है तो आप कर सकते हो, उससे थोड़ा samosa फूल जाता है। तो अच्छे से मिक्स करने के बाद ऐसे मैं मुठ दबा के देख रही हूँ और ऐसे एकदम कड़क सा गोला बन जाता है ना, तो इसका मतलब घी अच्छे से आटे में लग चुका है। और जब घी कम हो जाता है आटे में तो एकदम से ऐसे कड़क गोला नहीं बनता, बीच में ही टूट जाता है। तो ये काफ़ी अच्छे से बन रहा था। तो अब इसमें मैं पानी डाल रही हूँ, थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालना है और एक सॉफ्ट आटा, जैसे हम रोटी बनाने के लिए आटा गूंथते हैं सेम उसी तरह से हमें इसे गूंथ लेना है। ये samosa मेरे फैमिली मेंबर्स को बहुत ज़्यादा अच्छे लगे, तो मैंने दो बार इसे बनाए। एक बार तो मैंने यहाँ पे घी डाल के बनाया और एक बार, अ, गरम ऑयल डाल के बनाया था। फ्रेंड्स सच में इतने क्रिस्पी बने थे और किसी को लग ही नहीं रहा था कि ये सूजी से बने हैं। बट, अ, सूजी से भी आप काफ़ी अच्छे से बना सकते हो। आप भी मैदे के या शुगर की चीज़ें खाना पसंद नहीं करते हो तो मैं इसी तरह के रेसिपीज़ बनाती हूँ जो without maida without शुगर हो। आटा गूँथ के रेडी है, अब इसे हम रेस्ट करने के लिए रख देंगे। तब तक हम आलू का मसाला बनाते हैं। तो इसके लिए मैंने एक चम्मच सूखा धना लिया है, एक चम्मच जीरा लिया है और एक चम्मच सौंफ ली है। इसे अच्छे से भून लेना है जब तक धीमी धीमी सी इसकी खुशबू नहीं आती तब तक। तो ये काफ़ी अच्छे से भून चुका है, तो इसे ठंडा होने के बाद मिक्सी में पीस लूँगी। इसे हमें दरदरा ही पीसना है, एकदम बारीक नहीं पीसना है। दरदरा रहेगा तो जब मसाला हम आलू का खाएंगे ना तब काफ़ी अच्छा लगता है, ये मुंह में जब आता है तब। तो इस तरह से मैंने दरदरा इसे पीस लिया है। तो अब पैन में मैंने लिया है ऑयल और इसमें जो अभी हमने मसाला पीसा था वो इसमें पूरा का पूरा मैं डाल रही हूँ और इसे अच्छे से भून लेंगे ऑयल में। अब इसमें जाएगा हरी मिर्च, ये तीन हरी मिर्च बारीक कटी हुई है। उसके बाद आधा चम्मच रेड मिर्च पाउडर, एक छोटा चम्मच हल्दी पाउडर डाल दिया है। फिर आधा चम्मच गरम मसाला और स्वाद अनुसार नमक डाल देना है और इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। और अब इसमें मैंने फ्रोज़न हरे मटर और उबले हुए जो आलू है वो इसमें डाल के अच्छे से मिक्स कर लेना है। और ये उबले हुए जो आलू है इसको मैंने बहुत ज़्यादा मैश नहीं किया था, थोड़े थोड़े हल्के हल्के से मोटे मोटे भी थे। मतलब जब हम आ, samosa खाएंगे ना तो उस टाइम पे जब आलू मुंह में आते हैं ना काफ़ी अच्छा लगता है, एकदम बारीक ऐसे पीसा हुआ अच्छा नहीं लगता। अब हम इसके ऊपर चाट मसाला डालेंगे और हरा धनिया डालेंगे। इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेना है। ये मसाला अभी गर्म है तो इसे अब हम ठंडा होने के लिए रख देंगे। तब तक देखते हैं आटा। तो आटा काफ़ी कड़क हो चुका है क्योंकि सूजी फूल चुकी है। तो अब इसमें हम पानी डाल के अच्छे से मसल लेंगे। एकदम सॉफ्ट आटा हमें चाहिए। रोटी बनाने के लिए जिस तरह से हम आटा गूंथते हैं एकदम सॉफ्ट, उसी तरह से हमें चाहिए। और इसमें अगर आपको सूजी ऐसे थोड़ी मोटी-मोटी लग रही होंगी तो आपको इसमें पानी डाल के अच्छे से पहले इसे सॉफ्ट करना पड़ेगा, तभी रोटी परफेक्ट बनेगी। तो अभी मैंने एकदम सॉफ्ट आटा गूँथ लिया है और अब इसे बेल के एक रोटी बना लेंगे। आपको samosa जितना बड़ा चाहिए छोटा चाहिए उस हिसाब से आपको लोई लेनी है और उसकी रोटी बनानी है। तो इस तरह से मैंने बेल लिया है।
samosa के लिए रोटी बेलते वक्त एकदम गोल नहीं बेलनी है, थोड़ा सा एक साइड हल्का सा लंबा रखना है। तो इस तरह से मैंने रोटी बेल ली है और ये ना ज़्यादा मोटी है और ना ही ज़्यादा पतली, मतलब जो हमारी डेली रोटी होती है ना उससे हल्की थोड़ी मोटी है। और अब हम इसे बीच में से कट कर लेंगे। अब इसे एक साइड में पानी लगा रही हूँ मैं, ताकि अच्छे से चिपकना चाहिए। और बीच में ये मैं आलू का मसाला भर रही हूँ। तो अभी जैसे बीच में पानी लगाने के वजह से ना ये काफ़ी अच्छे से चिपक जाएगी और ऐसे इस तरह से कोन बना लेना है। और हल्के हाथ से इसे हम दबा लेंगे, क्योंकि पानी लगा हुआ रहता है तो काफ़ी अच्छे से ये चिपक जाती है। और अंदर साइड में भी हमें पानी लगा लेना है, मतलब जब आप डीप फ्राई करोगे तो ये ओपन नहीं होगा। नहीं तो कई बार ऐसे होता है कि आ, samosa ओपन हो जाता है और उसका मसाला बाहर निकल आता है, बट अगर पानी से ऐसे चिपकाओगे ना तो ये नहीं निकलेगा फिर। तो इस तरह से मैंने इसे अच्छे से चिपका के रख दिया है। अब इसी तरह से हम बाकी के समोसे भी बना लेंगे। तो देखिए काफ़ी अच्छा ये samosa बन के तैयार है। तो दूसरा samosa भी मैं बना रही हूँ। फ्राई samosa और बेक samosa, ऐसे मैंने दो अलग-अलग समोसे बनाए थे और ये अलग-अलग दिन बनाए थे। एक्चुअली पहले दिन मैंने डीप फ्राई वाला बनाया था, फिर एकदम से मेरे मन में आया कि क्यों ना बेक भी किया जाए, तो बेक किया तो वो काफ़ी अच्छा बना था। तो फिर वही मैं इसी वीडियो में आपके साथ शेयर कर रही हूँ। मेरे पास ख़राब वाला एक पैन था, उसमें मैंने नमक डाला जो बहुत टाइम से मैं यूज़ कर रही थी बेक के लिए। फिर उसके ऊपर एक स्टैंड रख के पतीला रखा हुआ है और इसके ऊपर अब मैं ये जो समोसे है इसे रख रही हूँ। इसके ऊपर आप घी या ऑयल लगा सकते हैं और इसे बेक करने के लिए रख दिया। बीच बीच में मैं देखती थी पाँच पाँच दस दस मिनट में, क्योंकि इसे थोड़ा बेक होने में ना टाइम लग रहा था। डीप फ्राई जल्दी हो जाते हैं बट इसे बेक करने में बहुत ज़्यादा टाइम लग रहा था। तो ये जब तक बेक होते हैं तब तक हम डीप फ्राई समोसे बना लेते हैं। तो ऑयल गर्म हो चुका है और इसमें मैं समोसे डाल रही हूँ। पहले तो मैंने ऑयल को अच्छे से गर्म कर दिया था, उसके बाद एकदम कम फ्लेम पे ही मैं इसे तल रही हूँ। जितना कम आंच पे आप इसे पकाते हो ना उतना ये क्रिस्पी बनता है। तो मैंने बहुत कम आंच पे फिर इसे पकाया और ये काफ़ी क्रिस्पी बना हुआ है।
और अभी ये ऑयल गरम था तो इसमें ही मैंने हरी मिर्च भी डाल दी है, ये भी फ्राई हो चुकी है। तो इस तरह से हमारे समोसे रेडी है। आपको दिखाती हूँ samosa अंदर से कैसे है। और ये सच में फ्रेंड्स काफ़ी क्रिस्पी बने, मतलब जब मैंने फर्स्ट टाइम बनाया तो मुझे लग नहीं रहा था कि इतने क्रिस्पी बनेंगे करके, बट सच में आप मैदे की चीज़ नहीं पसंद करते तो आप इस तरह से भी बना सकते हो। और अब हम बेक वाले भी देख लेते हैं कि क्या कंडीशन है। तो ये काफ़ी ज़्यादा गर्म हो चुका है, आधा घंटा हो गया था बेक करने में और ये चारों तरफ से काफ़ी अच्छे से पक चुके हैं और एक काफ़ी गर्म भी है। इसे आपको तोड़ के भी दिखाती हूँ। बेक किए हुए भी काफ़ी खस्ता बने हैं, बट ये काफ़ी गर्म होने की वजह से हाथ जल रहे थे और उधर मेरी बेबी रो रही थी क्योंकि रात के टाइम शूट कर रही थी। तो फ्रेंड्स सच में बहुत अच्छे बने। तो सूजी के हेल्दी टेस्टी Crispy samosa एक बार आप लोग ज़रूर ट्राई करना।